एक बड़ी खबर दर्भंगा सहर के बीचो बीच अलल पट्टी से आड़ी है जहां रिस्तों को तार-तार कर दिया है पोते ने जहां अपने ही दादी को बिजली के रौड से मार मार कर किया है अदमरा या जो बिलक्ती महिला को आप देख रहे है या गंगा देवी है जो की दर्भंगा सहर के अलल पट्टी की रहने वाली है जीहां दर्भंगा सहर के बीचों बीच अलल पट्टी में घटी है बैंकर दिल को दहला देने वाली घटना अपनी दादी को पोते ने बिजली के रौड से मार मार कर किया अदमरा जीहां रिस्ते को तार-तार कर देने वाली या घटना दर्भंगा सहर के लहडिया स्रै थाना सितर अंतर गत अलल पट्टी में घटी है जहां अपने ही पोते ने अपनी दादी को बिजली के रौड से मार मार कर लव लोहान किर दिया पिरिता गंगा यादव उम्र लगभग पच्पन वर्स पती स्वरिये फकीरा यादव ने बताया कि अपनी बहु से खाना मांगना समय पर या बड़ी घटना को अंजाम दे दिया है समय पर उसे खाने पीने के लिए नहीं दिया जाता था और जब उस महिला उसकी बहु के सगे संबन्दी आते थे तो उनके लिए सब कुछ समय पर होता था लेकिन मैं बुढ़ी महिला खाना मांगती थी समय पर तो मुझे नहीं देता था इतने सुनते ही उसका पोता बड़ा पोता नाम बबलु कुमार जो की दसवी का छातर है और इस वर एक्जाम दिया था उसने इन कारणों से उसे बिजली के पाइप से मारा है जिसमें आप देख सकते हैं वीडियो में हाथ में जो निसान है लहु लुहान हुआ है हाथ कई जगा मां स्थटी वी है या उसके पोते ने दरिंद की अपनी दिखाई है इन कारणों से उसे मारा है कि आखिर उसकी दादी ने समय पर उसकी मां से खाना क्यू मांग लिया आपको बताते चले गंगा देवी का एकलौता बेटा है राजकुमार उसके दो बेटे हैं जिसमें से बड़ा पोता बबलु कुमार ने यह घटना को अंजाम दिया है उसने रिष्टे को तार तार कर अपनी दादी को यूँ इसकदर मारा कि उसे अदमरा कर डाला आगे देखिये पिरिता ने अपने दर्द को बया कर क्या हूँ बताया है कि नाव हम पोता के बाबुर बेटा के राजकुमार और घटना की नाम हो लंगा देवीर के ते उमर होता है आगे बताया आपको पती का नाम है प्राटका जाद हो फकीरा जाद हो वाकीरा जाद हो किन कार्णों से मारा है आपको कफिले मार लगो लाओ यह गुनतित पार्सथाफ शाज खाइब पिया यह अहां अमरा बारा एक बज़ी दूबाजे दाया काला पुताव तार से परका परका या करता हुआ परता है अपरता है अपरता है दसना के परिचाह दिया है क्या नम हुआ अपका गादेवी